नमस्कार दोस्तों, आज इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे Kingfisher airlines की कि किस तरीके से उसने अपना बिजनेस स्टार्ट किया, फिर शटडाउन हुआ, फिर लोन लिया, फिर ये यूके भाग गए और उसके बाद अब बैंकों ने इनकी बैंड बजा दी है कि वो अपना पैसा रिकवर करने जा रहे हैं। तो बिगनिंग टिल टुडे क्या पूरी की पूरी स्टोरी रही, बड़े कंसाइज मैनर में आपके साथ मैं इस वीडियो में डिस्कस करने जा रहा हूं। Kingfisher airlines जो कि यूनाइट United Brewerries ग्रुप की एक कंपनी है जिसको UB Group भी बोला जाता है, इसने 2005 के अंदर जो है अपना बिजनेस करना शुरू किया था। UB Group के बारे में आपको जानकारी देना चाहूंगा, ये basically beverages and other sectors में इन्वेस्ट करते हैं। बेवरेजेस में इनके फेवरेट हैं बियर हो गया, सोडा हो गया, उसके बाद मिनरल वाटर आता है। इसके अलावा अदर सेक्टर्स में अगर मैं बात करूं, केमिकल, फर्टिलाइजर्स, यहाँ पे भी इनका इन्वेस्टमेंट है। इसी तरीके से इन्होंने 2003 के अंदर Kingfisher airlines बनाई, जिसने बिजनेस करना 2005 से शुरू किया। 2011 आते आते इसको इतना जबरदस्त रिस्पॉन्स मिला कि इंडिया का सेकंड हाईएस्ट ट्रैफिक जो है Kingfisher एयरलाइन से जा रहा था। अब आप सोचो, इतनी जबरदस्त छह साल के अंदर इंप्रूवमेंट हो गई, इतना अच्छा धंधा सेटअप हो चुका था कि पूरे हिंदुस्तान के अंदर सबसे ज्यादा सेकंड नंबर पे ट्रैवलिंग हो रही थी Kingfisher airlines. और अचानक अक्टूबर 2012 में इसने बम फोड़ा कि कंपनी बंद हो रही है, उसके पास पैसे नहीं है, वो सैलरी नहीं दे पाएगी, उड़ानें नहीं दे पाएगी, उड़ानें रद्द की जाती हैं और बम। अब इसके बाद पूरी इंडियन इकोनॉमी के अंदर एक जबरदस्त हलचल हुई। क्या हुआ जरा समझते हैं। Kingfisher airlines ने क्या किया, State Bank of India, UCO Bank, IDBI और ऐसे बहुत सारे बैंकों से मिला के एक अच्छा खासा अमाउंट जो है वो लोन की फॉर्म में लिया। अब देखो होता क्या है, टॉप पोजीशन पे जो बंदा बैठा हुआ है उसका कैरेक्टर कैसा है, वो कितना कमिटेड टू वर्क है, ये बहुत हद तक डिसाइड करता है कि कंपनी का फ्यूचर क्या होगा। इनकी एक बहुत जबरदस्त इमेज थी अय्याश कैटेगरी की। ये क्या करते थे, अय्याशियों में बहुत पैसा उड़ाया करते थे, Kingfisher कैलेंडर बनाया करते थे, विश्व सुंदरी कन्याओं को बुलाया करते थे, उनसे फोटो खिंचवाया करते थे। कभी आप गूगल करेंगे तो आपको इनके अय्याशी का लेवल पता लगेगा क्या था। अब पैसा कहाँ से आता था भैया, अगर आप ऐसी ऐसी बड़ी बड़ी विश्व सुंदरियों को बुला के उनके साथ फोटोएं खिंचवा रहे हो तो पैसा तो लगता ही है। तो पैसा यहीं से आ रहा था। बैंकों से लोन लेते थे, लोन लेके छोटी छोटी कंपनियां बनाई, वहां पैसा ट्रांसफर किया और उसे पर्सनल पर्पस के लिए, अपने पर्सनल ऑब्जेक्टिव्स को पूरा करने के लिए उस पैसे को वो इस्तेमाल करते थे। अब हुआ क्या, जब बैंकों ने पैसा देना बंद कर दिया और लोन देने से मना कर दिया तो इनके पास पैसे खत्म हो गए और इन्होंने कंपनी का धंधा पानी बंद कर दिया। और अक्टूबर 2012 के बाद इस Kingfisher airlines ने जो है एक भी उड़ान नहीं भरी। अब हुआ ये कि बैंकों ने अपना पैसा मांगा कि भैया जो आपने लोन लिया था वो पैसा वापस करो, तो इन्होंने देने से मना कर दिया कि मेरे पास पैसे नहीं है, या आनाकानी करनी शुरू कर दी। तो हुआ ये कि ED ने अपनी इंक्वायरी शुरू कर दी। अब ED के इन्फोर्समेंट डायरेक्टर ये क्या होती है सर? तो देखिए, जैसे देश के अंदर सीबीआई है, एनआईए है, इनका काम क्या होता है कि अगर कोई मेजर क्राइम हो जाता है, वहां की पुलिस उसे सॉल्व नहीं कर पा रही है, तो फिर वो सीबीआई एनआईए पे केस ट्रांसफर किया जाता है। ऐसे ही जब भी देश के अंदर एक मोटा पैसे का घोटाला हो जाता है तो उसकी मिनिस्ट्री उसकी इंक्वायरी के लिए मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस ने बना रखा है एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट, जो कि मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस को रिपोर्ट करता है पूरी की पूरी। तो ED ने इंक्वायरी करनी शुरू करी। अब जब ED ने इंक्वायरी करनी शुरू करी और जो फंदा इनके गले तक पहुंचता हुआ दिखा तो क्या हुआ, 2016 के अंदर ये भाग के चले गए कहां पर, ब्रिटेन में। और उस समय जो है मोदी गवर्नमेंट की थोड़ी सी किरकिरी हुई थी कि भैया ये क्या किया। तो उस समय मोदी गवर्नमेंट ने बोला भैया कांग्रेस के टाइम का Fraud है, हम क्या करें, जो भी कहानी उसे छोड़ते हैं। अब come to the main point. अब जब ED ने इंक्वायरी करी ये भाग गए, अब बैंक क्या करें, उनका तो पैसा लटका पड़ा है। तो बैंकों ने क्या किया, डीआरटी के अंदर केस फाइल कर दिया। डीआरटी होता है डेट रिकवरी ट्रिब्यूनल, जो कि हमारे देश का एक कानून है, recovery of debt and bankruptcy act 1993। ये उन्नीस सौ तिरानवे में हमारे देश में कानून लाया गया था कि अगर बैंकों का पैसा लेकर कोई भाग जाता है, फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन का पैसा लेकर कोई भाग जाता है, तो बैंक अपना पैसा उसकी प्रॉपर्टी को बेच के जल्दी से जल्दी रिकवर कर पाए। इसके लिए देश में कानून लाया गया था 1993 में, recovery of debt and bankruptcy act. अब उस कानून के तहत एक कोर्ट बनती है डीआरटी, डेट रिकवरी ट्रिब्यूनल, तो उसको शॉर्ट में डीआरटी बोल दिया जाता है। तो बैंकों ने क्या किया, डीआरटी बेंगलोर के अंदर जो है इसके ऊपर केस फाइल कर दिया कि भैया इतना मेजर Fraud, लगभग सारा ब्याज बूझ मिला के 9000 करोड़ रुपए का ये था। अब वहां पर डीआरटी ने बैंकों को बोला कि भैया इसकी सारी प्रॉपर्टीज को बेचना शुरू करो और अपने पैसे को रिकवर करना शुरू करो। ये जनवरी 2018 के अंदर जो है डीआरटी बेंगलोर ने अपना जजमेंट दे दिया। अब हुआ क्या, ED ने मीनवाइल जो है इस Vijay Mallya की जितनी प्रॉपर्टी थी जो कि लगभग 9000 करोड़ रुपए की थी, वो सारी की सारी सीज कर ली, अपने पास जब्त कर ली। अब बैंक बेचे क्या, क्योंकि सारी की सारी प्रॉपर्टी तो जब्त किसने कर ली, इन्फोर्समेंट डायरेक्टरेट ने। तो ये बैंक जो है वो गए PMLA court, that is prevention of money laundering act court. अब मनी लॉन्ड्रिंग क्या होता है, बड़ा ध्यान से समझिएगा। जब भी आप गलत तरीके से पैसे को अपने पास लाते हैं और आप ये दिखाने की कोशिश करते हैं कि इसमें कुछ भी गलत नहीं है, तो उसको देसी भाषा में बोल दिया जाता है मनी लॉन्ड्रिंग। जैसे इन्होंने क्या किया, बैंकों से लोन के फॉर्म में पैसा लिया और पर्सनल पर्पस के लिए उसे यूज कर रहे, तो वो भी एक मनी लॉन्ड्रिंग का पार्ट हो जाता है। तो उसकी भी एक देश में कोर्ट है PMLA court. तो बैंक जो है वो PMLA court में गए, क्यों? क्योंकि ED ने जो पैसा जब्त किया था वो मनी लॉन्ड्रिंग में किया था, तो उसकी कोर्ट कौन सी है, PMLA court. तो बैंकों ने बोला कि भैया पैसे हमने लेने हैं, लोन हमने दिया, ये ED जो है दामाद बन के हमारे सर पे क्यों बैठा हुआ है, प्रॉपर्टी जब्त करके क्यों बैठा हुआ है, ये जो प्रॉपर्टी है ये हमें दी जाए ताकि हम इसको बेच करके अपना पैसा रिकवर कर सके। तो PMLA court ने मई 2021 के अंदर अभी थोड़े दिन पहले बैंकों को ये बोला कि ED जो है सारी प्रॉपर्टी बैंक को दे और बैंक जो है उसे बेच करके अपना पैसा रिकवर करे। आप देख रहे हैं सरकारी एजेंसियों में कोऑर्डिनेशन नहीं होता।
अब इसके बाद जो है, अब कंसोर्टियम मनी लेंडर्स, ये वर्ड कब यूज किया जाता है, जैसे SBI, IDBI, UCO bank, इनका सबका एक कॉमन इंटरेस्ट है कि हमें Kingfisher airlines के जो मालिक है Vijay Mallya, उससे अपने पैसे निकलवाने हैं। तो जब ऐसा ग्रुप बनता है जिनका सेम इंटरेस्ट होता है तो हम उसके लिए वर्ड यूज कर देते हैं कंसोर्टियम। तो इसलिए हम बोल रहे हैं कंसोर्टियम मनी लेंडर्स। तो अब इन सब ने मिलकर बैंकों ने डिसीजन लिया है, ये जो Vijay Mallya है इसका लगभग 16% शेयर इनके पास UB Group के, और UB Group आज भी अच्छा ग्रुप है भैया, उनकी दारू दबा के बिक रही है, उनका सोडा दबा के बिक रहा है, उनका पानी दबा के बिक रहा है, बिजनेस तो कर ही रहा है। और 16% शेयर जो है Vijay Mallya के पास UB Group के हैं। तो अब इन्होंने बैंकों ने डिसीजन लिया है कि ये 16% शेयर जो है अब बेचेंगे वो, और इससे साढ़े पाँच हजार करोड़ रुपए की रिकवरी होगी, और ये साढ़े पाँच हजार करोड़ रुपए जो है बैंकों को मिलेगा, और लगभग 9000 करोड़ रुपए में से एक अच्छे सब्सटैंशियल अमाउंट की रिकवरी हो पाएगी। उम्मीद करते हैं हो जाए, क्योंकि ED जो है वो इस चीज को चैलेंज कर चुका है, क्यों कर रहा है तो भगवान मालिक है। अब ये जो सारा हो-, सौदा होने वाला है बेसिकली ब्लॉक डील के थ्रू होने वाला है, मतलब ये जो बैंक Vijay Mallya के जो शेयर हैं UB Group में बेचेंगे तो ये ब्लॉक डील के थ्रू बेचेंगे। ब्लॉक डील में क्या होता है, बेसिकली 5 लाख शेयर्स की जो है वो कम से कम डीलिंग होती है, ज्यादा की भी हो सकती है लेकिन कम से कम 5 लाख शेयर्स की होती है। इसके अंदर क्या होता है कि जो सेलर होता है वो प्री आइडेंटिफाइड होता है, बायर होता है वो प्री आइडेंटिफाइड होता है कि कौन किसको शेयर बेचेगा। स्टॉक एक्सचेंज में रिक्वेस्ट डाली जाती है, सवा नौ से पौने दस के बीच में एक टाइम अलॉट कर दिया जाता है कि उस समय बायर ये होगा, सेलर ये होगा, वो उसको शेयर ट्रांसफर करेगा और जो भी मार्केट प्राइस चल रहा होगा उस पर जो है शेयर ट्रांसफर होंगे। तो स्टॉक एक्सचेंज इसके लिए सेपरेट विंडो जो है वो प्रोवाइड करता है। तो ब्लॉक डील के थ्रू इस तरीके से बैंक जो है साढ़े पाँच हजार करोड़ रुपए रिकवर करने जा रहे हैं। तो उम्मीद करते हैं पैसा इनको मिल जाए। वीडियो कैसा लगा जरूर बताइएगा कमेंट सेक्शन के अंदर, और ये पीपीटी आप हमारे टेलीग्राम चैनल से ले सकते हैं। जय श्री श्याम।